दोस्तों, अगर बकरी पालन सही तरीका, सही जानकारी और सही नस्ल का चयन करके किया जाए तो निसंदेह बकरी पालन एक सफल व्यवसाय आपके लिए हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बकरी पालन पे आधारित रहने वाली और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी आपको मिलेगी। आप जो इस साइड देख रहे होंगे पीछे बीटल का फार्म है और साथ ही साथ और ब्रीड पे काम होता है, आगे आपको जानकारी मिलेगी। दोस्तों, मैं बता दूं कि अभी मैं हूं राजस्थान, जगह है ये पुष्कर, लक्की गोट फार्म है और जो आप देख रहे हैं कि शानदार क्वालिटी के जो है आपको बीटल नस्ल के बकरे देख, देखने को मिल रहे होंगे, बकरियां भी इसमें हैं। और बीटल की एक खासियत दोस्तों ये भी है, है कि काफ़ी अच्छा दूध देती है और काफ़ी लेंथ इनका अगर हम देखें, अगर ऊंचाई के हिसाब से देखें तो काफ़ी ऊंची हाइट की बकरियां होती हैं और लगभग बयालीस चौवालीस सेंटीमीटर तक इनकी हाइट जाती है और ज़्यादा भी जाती है। तो यहाँ जो फार्म कर रहे हैं उनसे भी हम जानेंगे कि कौन-कौन से ब्रीड पे काम हो रहा है। और आज हम बात करेंगे तो मिक्स ब्रीड में अगर Goat Farming कोई करते हैं तो काफ़ी उसमें फ़ायदा देखा जा रहा है। साथ ही अगर बिहार उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहाँ क्रॉस ब्रीड का चलन ज़्यादा है, तो क्रॉस ब्रीड पे भी आप बीटल नस्ल के बकरे का अगर वहाँ की देसी ब्रीड के साथ अगर क्रॉसिंग करवाते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट, काफ़ी अच्छा परिणाम देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब है कि तमाम जानकारी अभी आगे बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
आप हमारे फार्म पर आपका स्वागत है जी सर।
सर, अपना नाम और फार्म का पूरा एड्रेस हमारे व्यूअर्स को बताइए।
ये अपना फार्म है जी पुष् अजमेर से पड़ता है पंद्रह किलोमीटर पुष्कर पुष्कर में है जी।
पुष्कर में है।
हाँ कुछ दूरी पर है।
हम्म। क्या नाम हुआ भाई साहब आपका और फार्म का क्या नाम है?
जगदीश है जी। लक्की गोट फार्म।
कब से फार्मिंग का काम कर रहे हैं?
ये हो गई सर पाँच साल।
लगभग पाँच सालों से बकरी पालन का काम कर रहे हैं।
हाँ जी।
अगर बात करें तो जैसे यहाँ अलग अलग बहुत सारी ब्रीड जो है देखने को मिल रही है, तो कह, कहने का मतलब है कि कौन कौन से ब्रीड पे आप काम करते हैं ये बताइए।
देखो बिट्टल सिरोही बरबरी तोतापुरी सब ब्रीड पर काम करते हैं। वो तो सर देखो ये बिट्टल भी रखते हैं तोतापुरी सब बकरी पालते हैं सर।
सारे बकरी का फार्मिंग होता है।
बरबरी बरबरी सब रखते हैं फार्म पर सब रखते हैं सर।
अभी सबसे पहले हम जैसे अभी जो आपके पास जो बहुत सारे अलग अलग बाड़े आप बनाए हुए हैं और जो अलग अलग ब्रीड है उसके अनुसार आप रखे हुए हैं, उधर सिरोही है, उधर दूसरी नस्ल है, इधर बीटल का है। तो सबसे पहले हम बीटल पे थोड़ा सा बात कर लें कि बीटल की क्या खासियत है भाई साहब।
देखो सर बिट्टल की आँख वाइट होती है एक तो और ये कद से लंबी होती है और दूध भी अच्छा देती है और ये कौन से भी जगह लेके जाओ ये ऐसे बीमार बीमार नहीं होती है, अच्छे से रहती है।
हम्म। हम्म हम्म। कहने का मतलब है कि जो बात मैंने आपको पहले बताई कि काफ़ी अच्छी हाइट इनकी होती है, दूध के मामले में भी अच्छी बकरी ये मानी जाती है और ब्रीड जो है ये पंजाब का है, लेकिन खासियत इसकी सबसे अच्छी अगर बोले तो स्पेशलिटी है दोस्तों कि किसी भी मौसम में जो है ये ढलने के लिए बकरियां तैयार रहती है। क्या भाई साहब मैं सही कह रहा हूँ?
सही है जी सर, यही बात है।
अभी जैसे यहाँ अगर बात करें तो खिलाने पिलाने की इनकी क्या व्यवस्था है, कैसे क्या खिलाते हैं, चीज़ों को बताइए।
देखो जैसे हरी पत्ती खिला देते हैं इनको, जो खिला देते हैं, बाकी जैसे जंगल में हरा चारा है ना वो अभी तो ऐसे खा लेते हैं, बाकी बीज की खिला देते हैं।
हम्म हम्म
जैसे रिचका होता है ना और बाजरे का वो जैसे नीला होता है वो सब खाती है बकरी।
हाँ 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 सब मिला के खिलाते हैं।
हाँ जी सर, बाजरे का चने का सबका भुस्सा खाती है।
हाँ हाँ भूसा वगैरह भी खाती है।
हाँ जी, चने का गुआर का सबका भुस्सा खाती है। और बाकी जैसे हरी पत्ती खिला देते हैं, जो खिला देते हैं, बाजरा खिला देते हैं, जो खिलाते हैं वो खा लेती है।
हम्म कई बार ऐसा भाई साहब देखा गया है कि जैसे कोई अगर बकरियों को ट्रांसपोर्ट करके ले जाता है तो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान थोड़ा सा जो होती है बकरियों में स्ट्रेस हो जाता है, थोड़ी सी उनका तबीयत तकलीफ तबीयत खराब हो जाती है, थोड़ी सी तकलीफ में बकरियां रहती है और कई बार फार्म पर पहुंचते पहुंचते कुछ बकरियों की जो है मोर्टेलिटी हो जाती है, तो उसके लिए क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
उनके लिए सर वैक्सीन करा के लेके जाना चाहिए बकरियों को। इधर वैक्सीन होने के बाद में कोई दिक्कत नहीं आती। वैक्सीन नहीं करते हैं तो वो जैसे इधर से वहाँ तक जैसे चेंज करते हैं ना वातावरण, तो ये बीमार, हाँ तो ये बीमार हो जाती है।
वातावरण चेंज होता है।
इसके लिए कोई मरने की ज़्यादा होती है। बाकी वैक्सीन कराने के बाद में ऐसा कुछ नहीं होता। सर जैसे आप लेके जाते हो, एक ज़्यादा दूरी पर लेके जाते हो तो रास्ते में इनको रेस्ट करा के लेके जाना और वहाँ पर जाने के बाद में इनको जैसे गर्म पानी करके गुड़ मिला के वो भी चार घंटे बाद में उतारने के चार घंटे, अब जैसे कहाँ पर भी इनको बकरियों को रेस्ट करें ना तो रेस्ट कराते समय इनको चार घंटे बाद में पानी देना चाहिए, वो भी गर्म पानी करके और गुड़ मिला के। तो इसमें के गुड़ मिलाने में क्या कि इनकी थकान है ना वो दूर हो जाती है, फिर वो कोई दिक्कत नहीं आती है वैसे। और वैक्सीन करा दो और जैसे वहाँ पर लेके लेके जाओ तो रेस्ट वेस्ट कराओ, दवाई पुवाई दिलाने के वैसे तैयार हो जाती है।
और अगर बात करें तो और इधर कौन सी ब्रीड आप रखे हुए हैं, उधर भी कुछ ब्रीड है वो बताइए।
देखो सर इधर है बिट्टल और ये बरबरी और वहाँ पर है देखो सिरोही और गुजरी के बच्चे हैं एक दो और बाकी सिरोही है अब भी प्रेजेंट में तो। और
अभी अगर अभी अगर कहा जाए भाई साहब तो सबसे ज़्यादा जो डिमांड में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा डिमांड सिरोही का रहता है। क्या ऐसी क्या खासियत है कि लोग उसके पीछे दीवाने हैं?
सिरोही की सर खासियत ये है कि देखो ये फर्स्ट बार में तो एक बच्चा देती है बकरी, सेकंड बार में दो बच्चा देती है। इन इस बकरी को कहाँ पर भी लेके जाओ, बेंगलोर कहाँ पर भी लेके जाओ, ये सब जगह सेट होती है, सबसे बेस्ट। और इनका क्या है, बकरे को पालते हैं तो बकरी का वजन भी जैसे इन बिट्टल बिट्टल सबसे ज़्यादा सिरोही का बकरा पालने में सबसे बेस्ट पड़ता है।
कहने का मतलब बकरीद वगैरह के समय में अच्छा कीमत मिल जाता है।
हाँ, सबसे सबसे अच्छी कीमत सिरोही की मिलती है, सिरोही की और सोजत की कुर्बानी के समय।
हम्म, हम्म। कहने का मतलब है कि सिरोही जो है वो हर क्लाइट हर क्लाइमेट में सूट करने वाली बकरी होती है। आप समझ सकते हैं कि राजस्थान में कितनी गर्मी पड़ती है और इत, इतनी गर्मी के बावजूद बकरियां बहुत अच्छे से रहती है। तो इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि किसी राज्य में इतनी गर्मी पड़ती होगी। तो आप समझ सकते हैं कि जब यहाँ अगर बकरियाँ सेट हैं तो आप कहीं भी इसको ले जाके सेट कर सकते हैं। भाई साहब, अगर हम बात करें जैसे बीटल की या सिरोही की, गुजरी की, सोजत की, तो लगभग जैसे क्या रेट क्या पड़ता होगा? अब मैं फिक्स प्राइस तो आपसे नहीं पूछ सकता क्योंकि इनका रेट फ्लक्चुएट होते रहता है, तो क्या रेट एक रेंज में बता दीजिए, मैक्सिमम मिनिमम क्या एक रहता है वो बताइए।
हाँ जी, देखो तीन सौ पचास तो बिट्टल की रेट है और तीन सौ बीस बरबरी की है और सिरोही की है सर दो सौ पचास रुपये।
सिरोही 250।
हाँ, दो सौ पचास और बकरियों की बकरी लेते हो तो दो सौ तीस रुपये।
अगर जैसे बकरी कोई बकरी पालन करता है, ठीक है, तो किसके की अगर कोई बकरी पालन करता है तो कोई लोग जो हैं वो पठ जो होता है, मेमने होते हैं, उसके साथ शुरुआत करते हैं, कोई मैच्योर बकरियों के साथ शुरुआत करते हैं और कोई ऐसा कहते हैं कि प्रेग्नेंट बकरियों के साथ करो। तो आपकी क्या ओपिनियन है, चार पाँच वर्षों का आपके पास अनुभव है, तो इनमें से किससे किसके साथ बकरी पालन करना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा?
जैसे प्रेग्नेंट बकरी लेके जाते हैं ना तो इनमें ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि बकरी पड़ती है आपके दस हज़ार रुपये की और वो वहाँ पर जाके जाने के बाद में दूसरी बार बच्चे देने वाली दो बच्चे देंगी, तो वो अपन पाँच पाँच हज़ार के बेचे ना दो महीने तीन महीने बाद में, तो भी दस हज़ार रुपये कुल मिला के एक बारी वो बच्चा देने के बाद में बकरी फ्री हो जाएगी, दूसरी बारी बच्चे देगी ना वो आपके पर वो फ़ायदा ही फ़ायदा है। फर्स्ट बार में बकरी फ्री हो जाएगी, दस हज़ार की बकरी पड़ेगी, तीन महीने बकरे को चराओ, तीन महीने बाद में बेचोगे तो पाँच पाँच हज़ार के बिकेंगे तो दस हज़ार होते हैं, कुल मिला के बकरी फ्री हो जाती, ये बात है। और फिर वो क्या कि बकरी जैसे फिर वो दूसरी बार बच्चे देगी तो वो फार्म से फार्म पर वो बढ़ते ही जाएंगी, बकरी होएंगी तो पालो भाई, बकरी लेके जाओ, बकरे बकरे को कुर्बानी के लिए पालो, बकरी को पालने के लिए जैसे वो फार्म बहुत बड़ा हो जाता है फिर वैसे।
कहने का मतलब है कि अगर प्रेग्नेंट बकरियों के साथ करते हैं तो मतलब पाँच छः महीने में जितना का बकरी का अगर पैसा होगा वो पैसे रिटर्न हो जाएंगे और उसके बाद फिर आप जो उससे बच्चे आते हैं, जो बकरी जो प्रोडक्शन करती है और जो उसके मेमने आते हैं, वो आपका जो है वो एक्स्ट्रा हुआ,
हाँ, वो एक्स्ट्रा हुआ, जैसे वो एक्स्ट्रा जैसे ये इनकी मींगनियों भी बिकती है खेत में, जैसे कोई पौधा पौधे जैसे कोई सब्जी पब्जी भी, हाँ खाद के रूप में सबसे बेस्ट का तो बकरियों का होता है, सब चीज़ इनकी काम में आती है।
खाद के रूप में काम। हम्म। कहने का मतलब है दोस्तों कि अगर जैसे इसकी मैगनी होती है उसको भी जो है आप अगर इकट्ठा करके बेचते हैं तो उसकी भी कीमत मिलती है। अब बहुत सारे लोग जो हैं देश के अलग अलग हिस्सों से आपको देख रहे हैं, तो उनकी सहूलियत के हिसाब से मैं अगर पूछ लूं कि आपके पास जो जानवर हैं, तो अगर कोई मान लीजिए किन्हीं के पास किन्हीं को रिक्वायरमेंट है और कोई देश के अलग अलग राज्य में उनको चाहिए, तो कहने का मतलब है कि जानवरों की डिलीवरी जो है आप कहाँ कहाँ करवा सकते हैं?
देखो हम ऑल इंडिया में करा सकते हैं सर।
ऑल इंडिया में करवा सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी सर।
ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा ऑल इंडिया में है।
हाँ जी सर, गाड़ी मिलती है ट्रांसपोर्ट से और सब जगह गाड़ी भेजते हैं हम।
मिनिमम कितना लोग अगर आपके पास ऑर्डर करते हैं तो कितना आप भेज सकते हैं मिनिमम?
मिनिमम तीस नंग होते हैं ना तो वो भेज देते हैं हम पिकम बोले हम।
हाँ हाँ।
तीस पचास आते वैसे तीस नंग लेके जाते हैं ना तो भी उनको क्या भाड़ा पड़ जाता है। कुल मिला के जैसे तीन बकरी के लिए बोलते हैं तो तीन बकरी हम भेज नहीं पाते।
हम्म, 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 हम्म,
तीन बकरी जैसे तीन बकरी भेज नहीं पाते हैं, बाकी बीस बकरी से ऊपर लेते हैं तो पिकम बोलेरो जाती है, वो बारह तेरह रुपये पर किलोमीटर से जाती है और आने जाने के किलोमीटर लेती है और टोल पोल से पार्टी के लगते हैं।
हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब समय देने के लिए और इतनी बेहतरीन जानकारी देने के लिए।
आपका भी धन्यवाद सर।
दोस्तों ये थे जगदीश भाई, लकी गोट फार्म पुष्कर के अंदर है। इनका मैं कंप्लीट एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, साथ ही भाई साहब का नंबर जो है वो स्क्रीन पे चल रहा होगा। हमारे वैसे भाई जो भी बकरी पालन से संबंधित जानकारी चाहते हैं या अगर जानवर की रिक्वायरमेंट है या बकरी पालन से संबंधित किसी तरह की आपको जानकारी चाहिए तो आप जगदीश भाई से कॉल करके बेहतर जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आशा ये वीडियो आप सब काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.